मार्श महीने में लगातार बारिश से गेहूं की फसल खराब होने का खत्रा बढ़ गया है। क्रिशी विशेशग्यों के मुताबिक मौसम के बिगडे मिजाज से तापमार में उतार चड़ाव आ रहा है। इसे गेहूं की फसल प्रभावित होने के आसार भी बन रहे हैं। अगर आने वाले दिनों में यही चलता रहा तो खेतों में खड़ी गेहूं की फसल यलो रस्ट बिमारी की चपेट में आ सकती है। क्रिशी बेग्यानिकों ने किसानों को यलो रस्ट रोग की रोग थाम के लिए नियमित तौर पर अपनी फसल का निरिक्षन करने और टेट दवा का सप्रे करने की सलाह दी है। विभागी आंकडों की मताबिक कांग्रा जिले में करीब 95,000 हेक्टेर भूमी में गेहूं, 36,500 हेक्टेर भूमी में धान और करीब 58,000 हेक्टेर भूमी में मक्की की पैदावार होती है। पिछली साल कांग्रा जिले में 94,500 हेक्टेर भूमी पर गेहूं का 1.6-8 लाक मिट्रिक टन उतपादन दर्ज किया गया था। इस बार मार्श महीनी में जमा जम हो रही बारिश से किसान निराश है। किसान राकेश और शंकर ने बताया कि निचली मेदानी इलाकों में फिलहाल गेहूं की फसल यलो रस्ट बीमारी के प्रकोप से बची हुई है। लेकिन मौसम के बिगडे मिजाज से गेहूं की पैदावार प्रभावित होने की चिंता सताने लगी है। उनका यही कहना था कि अगर ऐसा ही हाल रहा तो उनको आने वाले दिनों में खाने के लाले बढ़ जाएंगे। उन्होंने बताया कि पिछले वर्ष उनकी गेहूं की फसल बहुत बढ़िया थी। लेकिन इस बार उनको पिछले वर्ष जैसे पैदावार ना होने की चिंता सता रही है। उनकी फ़ाएंगे जिया के लिए कि असल घ्रیکुरी पुरा होने काद़ी काहरा ना हो इस बढ़िया थी। लेकिन सभ्या पेलिक शोड़ी तो इसमय को थारिता ही व्रें बड़ी बुड़ी यान ईने उड्चाण खर्यार मतुर्व भाब होदी यह बड़ा नुकसान इpineली उड़ी रेद नीस और पूरी खराब हो दी पल्छे मझि उबर निया मतोर है बढले जिन्नी हम निया निया नियी ओनी निया पूरी खुली हो लिए ज़िए इन निया श्राब्ती बज़ेते है तथु आड जिड्या अब रूजी रूटी जड़ा से कान्क किने कया क्या है कर नज दूद बघर रहा हुएं दू फसला हुन दी जा दी जा देथा बाग की ने बाड लग पाल लग ते सी तौंचे यह बर्खहों दी है कर ने कि अी काराने की बर्खा कारे ने यह वह दा वादा बर खाइकारने सारे लिए बर्ख बड़ी जोर सोरदी दुद दिन्या मु के चैनल के लिए धर्मशाला से निपी बादल के रिपोर्ट